हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम class 6 to 8 की activity sheet no. 3 करेंगे। डेट है 19 January 2022 और इस worksheet को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ। डियर लर्नर्स, Unacademy लॉन्च करने वाला है the biggest scholarship test of the year for class seventh to tenth, IIT, JEE and NEET UG के स्टूडेंट्स के लिए। The Unacademy Prodigy, ये एक फ्री मॉक टेस्ट है जहां आपको मौका मिलेगा अमेजिंग रिवार्ड्स एंड स्कॉलरशिप जीतने का। ये 1 आवर का टेस्ट 23 January, 29 January, 6 February and 13 February को कंडक्ट होगा। इसमें हर एक पार्टिसिपेट को अमेजिंग अपॉर्चुनिटी मिलेगा एजुकेशन फॉर लाइफ जीतने का। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, 20 लाख तक का कॉलेज ग्रांट आप जीत सकते हैं आपके ग्रेजुएशन एंड पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए। Education for life 29 January and 13 February को होने वाले टेस्ट्स पर ही वैलिड है। इसके अलावा आप मैकबुक, आईफोन्स, आईपैड जैसे एक्साइटिंग रिवार्ड्स भी जीत सकते हैं। लर्नर्स, इस मौके को हाथ से जाने मत देना क्योंकि आपको टेस्ट के बाद डिटेल्ड स्कोर कार्ड मिलेगा एंड वीडियो सॉल्यूशन एनालिसिस भी। इससे आपको अपनी रैंक पता चलेगी एंड साथ में आप अपने स्ट्रेंथ एंड वीकनेस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। 30 मिनट का प्रैक्टिस टेस्ट ऑलरेडी स्टार्ट हो चुका है। साथ ही Unacademy लाया है limited period offer. 12 month and above के प्लस सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 3 मंथ का एक्स्ट्रा सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। इसी तरह 12 मंथ एंड अबव के आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको मिलेगा 6 मंथ का क्रिएटिव कॉर्नर सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री। डिस्क्रिप्शन में सभी लिंक दिए हुए हैं। मेरा कोड BLOWM10 यूज़ करें टू इनरोल फॉर फ्री। इतना ही नहीं, इस कोड से आप कोई भी सब्सक्रिप्शन बाय कर सकते हैं 10% ऑफ पर। सो लर्नर्स, Unacademy के साथ let's crack it. So students, चलिए अब worksheet को कंटिन्यू करते हैं। It's reading time. Hello children, reading stories can be lot of fun. Here is a story about a boy just your age. Do you want to know him? Read on. Hello childrens, reading stories can be a lot of fun, यानी स्टोरीज पढ़ने में बहुत ज़्यादा मज़ा आता है, है ना। तो here is a story about a boy just your age. यहाँ पर आपको एक स्टोरी दे रखी है एक बॉय की जो कि आपके ही एज का है। तो क्या आप उसे जानना चाहेंगे? जानने के लिए इस स्टोरी को आपको रीड करना है। Mukul was a young boy. He studied in class 6. He always helped his friends in time of need. तो यहाँ मुकुल की स्टोरी दे रखी है। मुकुल एक यंग बॉय है, वो class 6 में रीड करता है यानी पढ़ता है और उससे हमेशा वो अपने फ्रेंड्स की मदद करता है जब भी उसके फ्रेंड्स को उसकी ज़रूरत होती है।
तो ये एक गुड बॉय है। Mukul took care of animals and birds around him. वो हमेशा एनिमल्स और बर्ड्स उसके आसपास जो है उनकी केयर करता है। He fed them and never teased them. हमेशा वो उनको खिलाता है, यानी दाना पानी देता है और कभी भी उन्हें नहीं चिढ़ाता। Mukul was polite to elders. बड़े जनों से भी वो काफ़ी पोलाइटली बात करता है। He helped them with small jobs. He took care of his neighbour's cat when she was away. यानी वो बहुत छोटे छोटे टास्क जो होते हैं, छोटी छोटी जॉब करता रहता है, जैसे किसी की मदद कर दी, छोटे छोटे काम में सबकी मदद करता है। और जब भी उसके पड़ोसी की, पड़ोसी कहीं जाते हैं तो उनकी कैट की भी वो ही देखभाल करता है और जो कैट है वो भी उसे पसंद करती है। Mukul had friends in the neighbourhood, यानी उसके पड़ोस में उसके काफ़ी सारे दोस्त हैं। After play Mukul gave them water to drink as they were thirsty. और मुकुल हमेशा खेलने के बाद, बच्चों के साथ खेलने के बाद उन्हें हमेशा पानी देता है क्योंकि वो लोग प्यासे होते हैं। Mukul helped his mother to clean up the house. Mukul अपनी मदर की भी हेल्प करता है आसपास घर को क्लीन करने में। He said prayers before eating, और वो खाने से पहले प्रेयर भी बोलता है, ठीक है, प्रेयर करता है। तो ये उसके गुड मैनर्स हैं और वो काफ़ी गुड बॉय है। तो अब यहाँ पर क्या पूछा गया है, देखिए, now you know a lot of about Mukul. अब आपको मुकुल के बारे में काफ़ी कुछ पता चल गया होगा। तो डू यू लाइक हिम, क्या आपको वो पसंद आया? तो यस, वो अच्छा बच्चा है तो सबको पसंद आएगा, यस आप लिख सकते हैं। Do you think everybody likes him, क्या आपको लगता है हर कोई उसे पसंद करता है? यस, ज़रूर करता है क्योंकि वो हर किसी की हेल्प करता है। अब पूछा गया है वाई, हर कोई उसको पसंद क्यों करता है? तो इसका आंसर आप लिख सकते हैं because he has good manners and he always help others, क्योंकि उसके अंदर गुड मैनर्स हैं, वो एक गुड बॉय है और हमेशा वो दूसरों की मदद करता है। That's why people like him and this habit makes him a respectful person. इसलिए लोग उसे पसंद करते हैं और उसकी जो हैबिट है गुड मैनर्स की वो उसे एक रिस्पेक्टफुल पर्सन बनाती है। ओके, तो Mukul has good manners, Mukul के पास गुड मैनर्स हैं। गुड मैनर्स आर फ्री, वो बिल्कुल फ्री होते हैं गुड मैनर्स, उनके लिए आपको कुछ पे नहीं करना, ठीक है। दे मेक यू पॉपुलर, और गुड मैनर्स से आप पॉपुलर होते हो, सबको, सब आपको पसंद करते रखते हैं, है ना, और आपके, आप सबके फेवरेट हो जाते हो क्योंकि आप हर किसी की हेल्प करते हो। तो गुड मैनर्स आपको पॉपुलर भी बनाते हैं। प्रैक्टिस दैम, आपको हमेशा गुड मैनर्स की प्रैक्टिस करती रहनी चाहिए और हमेशा हर किसी की हेल्प करनी चाहिए। तो यही आज की worksheet थी गुड मैनर्स के बारे में, काफ़ी अच्छी worksheet थी। आई होप आपको समझ आई होगी। So please subscribe to our channel और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। Thank you for watching.